अपने पैतृक गांव झुंझुनू के किठाना पहुंचे जगदीप धनखड़ का भव्य स्वागत किया गया। सुबह आर्मी के हेलीकॉप्टर से पैतृक गांव आए धनखड़ सबसे पहले अपने आराध्य बालाजी के दर्शन करने पहुंचे। इससे पहले मंदिर तक के रास्ते में हजारों की संख्या में मौजूद लोगों ने उनका स्वागत किया। मंदिर में पूजा अर्चना करने और भगवान का आशीर्वाद लेने के बाद वो अपने घर पहुंचे। यहां वे अपने दोस्तों और परिवारजनों से मिले। जगदीप धनखड़ का नागरिक अभिनंदन किया गया। तो उपराष्ट्रपति बनने के बाद जगदीप धनखड़ पहली बार झुंझुनू में अपने गांव किठाना पहुंचे। यहां उन्होंने कहा कि आज किसान परिवार का कोई व्यक्ति इस पद तक पहुंचा है, इसे देखकर संविधान निर्माता को बहुत बड़ा सुख मिलेगा। मैं इस मिट्टी का लाल हूं और हर दिन गांव को याद करता हूं। उपराष्ट्रपति ने गांव के महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय के स्कूल की नई बिल्डिंग का भी शिलान्यास किया। धनखड़ ने अपनी पांचवी क्लास तक की पढ़ाई यहीं से की है। इस स्कूल में पढ़ रहे बच्चों ने उनका अभिनंदन किया। सभी बच्चे देश के उपराष्ट्रपति को अपने बीच पाकर काफी खुश दिखे। इस दौरान उन्होंने कहा कि गांव-गांव में हर व्यक्ति और परिवार को सरकारी योजनाओं का फायदा लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि किठाना के हर व्यक्ति को मैं एक ही नज़र से मैंने देखा है, फिर चाहे वो कैसी ही राजनीति करता हो। धनखड़ ने कहा कि इस गांव को आदर्श गांव बनाना मेरी परिकल्पना है। तो उपराष्ट्रपति बनने के बाद पहली बार वे अपने गांव किठाना पहुंचे। ये तीन तस्वीरें आप देख रहे हैं। जब बालाजी मंदिर में उपराष्ट्रपति ने पूजा अर्चना की, दूसरी तस्वीर स्कूल में नई बिल्डिंग का उन्होंने स्कूल की नई बिल्डिंग का शिलान्यास किया। तो वहीं तीसरा, तीसरी जो तस्वीर है वो सम्मान समारोह के आयोजन की है, जहां उपराष्ट्रपति धनखड़ बतौर मुख्य अतिथि पहुंचे। सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। बालाजी मंदिर में उन्होंने आज पूजा अर्चना की, स्कूल की नई बिल्डिंग का भी उन्होंने शिलान्यास किया और सम्मान समारोह के आयोजन में भी वे पहुंचे। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ का पैतृक गांव किठाना में जोरदार स्वागत हुआ। किठाना में बालाजी मंदिर में उन्होंने पूजा अर्चना की, तो वहीं महात्मा गांधी स्कूल में नई बिल्डिंग का शिलान्यास किया। स्कूली बच्चों से मिलकर खुश हुए जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ का सम्मान यहां किया गया। उपराष्ट्रपति का किया गया नागरिक अभिनंदन। तो किठाना से सुजानगढ़ पहुंचे धनखड़।